Hello everyone, so guys, आप सोचे होंगे जो आज का topic है, वो बहुत जादा exciting होने वाला है, yes होने वाला है, because हम बात करने वाले हैं, आलू के बारे में, आलू बहुत लोगों का बहुत favorite सबजी होता है, आलू से हम बहुत सारे सबजिया बना सकते हैं, बट क्या आप जानते हैं, कि आलू आप आपके skin के लिए, आपके face के लिए भी बहुत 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 अच्छा होता है, so guys, lockdown के period में, जब आपके बाश्यराजर खतम होने वाला है, sunskin खतम होने वाला है, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको अपने skincare में, आलू को introduce करना चाहिए, so guys, आप सोच रहोंगे, इस वीडियो से हमें क्या मिलेगा, इस वीडियो से हमें दो चीज़े मिलेंगी, मैं आपको बताऊंगा, आलू के साथ फायदे, इस topic भी यही है, one potato, seven benefits, और मैं आपको बताऊंगा, आलू को आपको कैसे use करना है, ताकि आपको maximum benefit मिले, so अगर आपको यह topic पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक दिस वीडियो और जो लोग अप मेरे चानल पे नए हैं, प्लीज सब्सक्राइब तो गाई सबसे पहले benefits, सबसे पहला benefit होता है, catacolase enzyme, आलू में catacolase enzyme होता है, जिसके मदद से आपके dark spots और जो acne mark और blemishes होते हैं, वो चले जाते हैं point number two, इसमें होता है potassium, potassium आपके चेहरे को moisturized करकता है और hydration प्रोवाइड करता है number three, आलू में होता है magnesium, जो आपके wrinkles को आने से दूर रखता है और new cell formation में भी मदद करता है fourth, इसमें होता है calcium, जो आपके skin को dryness से बचाता है fifth, ये हर skin time में use कर सकते हैं, अगर आपका oily है, अगर आपका normal है, अगर आपका dry है, अगर आपका combination है कुछ भी skin type हो, आप आलू को अपने skin के regime में use कर सकते हैं उसके बाद जो sixth point है, वो है natural bleaching agent आलू में natural bleaching agent होता है, जिससे आपका चहरा fair होता है on regular uses seventh point and the last point, ये आपके skin से जितनी भी impurities होती हैं, उसको निकालता है So guys, ये रहे 7 points जो आलू आपके skin को करता है, अब हम बात करेंगे कि कैसे आप आलू को use करें तो I will give you three ways, very simple ways in which you can use potatoes and get fantastic skin So guys, step number one, सबसे पहले आपको क्या करना है, एक आलू लेना है, जो साफ हो, इसको अच्छे से धो लीजेगा और fresh आलू हो तो बहुत बेटर है, ये आलू को मैंने यहाँ पे छील लिया है, ऐसे आपको छीलने के बाद, इसको दो भाग में slice करना है ऐसे, इसको आपको ऐसे रब करना है, अपने pigmentation area या फिर जहां पे आपको acne mark है ऐसे करके आपको circular motion में massage करना है for 10 minutes, मालो आपको यहाँ पे acne है, तो यहाँ पे आपको 10 minutes से कैसे massage करना है अगर आपको pigmentation है, अगर आपको चहरे पे बहुत ज़्यादा marks है, तो आप पूरे चहरे पे भी 10 minutes तक massage कर सकते हो यह हो गया dark spots को reduce करने के लिए, इसके दो चीज़े आप कर सकते हैं, या तो आप इसको 10 minutes तक massage करने के बाद, सो जाएए, रात को मतलब, you do it at the night और अगर आप वो नहीं कर सकते हो, तो आप दिन में कम से कम 5-6 बार आपको इसको 10 minutes तक ऐसे massage करके रखना है, फिर थोड़े देर बाद, 2 घंटे बाद, फिर आपने थोड़ा-थोड़ा कर लिया, तो इससे जो आपका juice है यह अंदर जाएगा, और आपका जो dark spots हैं, या marks ह वो चला जाएगा, यह दो steps के बाद, आप बात करते हैं, step number 3 का, step number 3 is a mask which you have to make, आपको यह आलू को grate करना है, अच्छे से आप इसको, एक में करके दिखा रहा हूँ आपको, यह आपको छोटे-छोटे slices करना है इसके, इसको आपको ऐसे काटके, mixi में इसको grind कर लेना है, जब आप mixi में इसको grind कर लीजिएगा, तो आपका जो paste होगा, वो कुछ ऐसा दिखेगा, ऐसा paste दिखेगा, इस paste को, इस paste को आपको honey mix करना है इसमें, एक चम्मच, honey mix करने के बाद, आपको इस paste को अपने चहरे पे लगा के 10 मिनिट तक रखना है, 10 मिनिट बाद आप इसको धो लीजिएगा, ये paste आपका जो मलाजमा है, उसको दूर करता है, आपका जो pigmentation mark है, वो दूर करता है, step number 3, आप हफते में एक बार भी करिएगा तो चलेगा, अब आपको मैं दिखा देता हूँ, इसको कैसे लगा के रखना है, थोड़ा सा गीला होगा ये paste, बट आप इसको ऐसे करके रखना के, जो इसका main property है, जो potato juice है, ये आपके skin में बहुत अच्छे से absorb हो जाए, ये आप आपको इस तरह से लगाना है, इस तरह से इसको लगाने के बाद, बहुत ठंडा एक effect आएगा, बहुत देखिएगा, बहुत soothing, बहुत काम लगेगा, इसको 10 मिनिट तक रखके आपको wash कर लेना है, हफते में 2 बार, ये थे 3 ways in which you can get a clear and clean skin, so guys आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर मुझे कमेंट करके बताएए, next video किस topic पे आप चाहते हैं, ये भी मुझे कमेंट करके बताएए, please guys, I will request, अगर आप मेरे चानल को देख रहे हैं, तो subscribe का button नीचे है, तो please उसको subscribe करिये, बहुत लोग देखते हैं, but subscribe नहीं करते हैं, but अगर आप subscribe करियेगा, तो just, मत guys, please subscribe my channel, like my videos, share it, thank you so much for watching, and I will be waiting for your comments, thank you.